भारत का पहला बहुराश्टरी हवाई अभ्यास तरंग शक्ती दोजार चौबीस कल से तमिल नाडू के सुलूर में शुरू हो गया है। इस अभ्यास में 30 देश हिस्सा ले रहे हैं। औस्टेलिया, बांगलादेश, फ्रांस, जर्मनी, ग्रीश, स्पेन, संयुक तरब अमिरात, ब्रिटेन, अमेरिका और सिंगापूर सहीत दस देश अपने लड़ाकू विमानों के साथ अभ्यास में शामिल होंगे। अभ्यास के पहले दिन कल जर्मन वायू सेना के A400M विमान ने तरंग शक्ती में भाग लिया। जर्मन वायू सेना प्रमुख लेप्टिनेंट जनरल इंगो गेरहार्ट ने कहा, मैंने उडान भरी और यहां शांदार रहा। दो चर्णों में आयोजीत होने वाले इस अभ्यास का उद्देश भारत की रक्षक्षमता का प्रदर्शन करना और भाग लेने वाली सेनाओं को एक दूसरे के साथ काम करने का मंच प्रदान करना है। बारत में जरमन राजदूत डॉक्टर फिलिप एकरमेन ने कहा है कि वह भारती वायु सेना के साथ तच देश का इवित ग्लोरी के अभ्यास में शामिल होकर बहुत खुश है। यहां पहली बार है जब जर्मन वायू सेना भारत में भारती वायू सेना के साथ उडान भर रही है. इस अभ्यास में भारत की तेजस राफेल, मिराज 2000, जगवार, MIG-29 विमान और अन्य लडाकू विमान अभ्यास में भाग लेंगे. अभ्यास के दोरान उडान और जमीनी प्रसिक्षन, रक्षा प्रदर्शनी और सांस्कृतिक आदान प्रदान कारेक्रम भी आयू जीत किये जाएंगे. पहले चरण का अभ्यास 14 अगस्त तक चलेगा.